Shiksha Kranti लाएँगे हम आगे बढ़ते जाएँगे। ज्योत जगा कर ज्ञान की हम सबको राह दिखाएँगे।
प्यारे बच्चों, Shiksha Kranti चैनल में आपका स्वागत है। आज हम अपनी पाठ्यपुस्तक झरोखा का पाठ चार, हौसलों की उड़ान का पेज नंबर 25 करेंगे। तो पेज नंबर 25 में हमें किसके बारे में बताया गया है? ब्रेल लिपि के बारे में। तो इस पेज पर आज की वीडियो में हम ब्रेल लिपि के बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखना ताकि आपको पता लगे कि ब्रेल लिपि क्या होती है और किन के लिए होती है। अगर फिर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल Shiksha Kranti को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी दबाएँ ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलो शुरू करते हैं ब्रेल लिपि। ब्रेल लिपि के छह बिंदुओं को उनके सामने लिखे अक्षरों या अंकों द्वारा जाना जाता है। ब्रेल लिपि में छह बिंदु होते हैं, जैसे यहाँ पे नीचे दिखाए गए हैं, ये छह बिंदु है और इस बिंदु में से पांच बिंदु को नुकीली चीज से इसमें छेद कर रखा है। छह बिंदुओं में से पांच में छेद किया हुआ है, आपको दिखाई दे रहा है। और जब हम पेज में छेद करते हैं तो दूसरी तरफ निशान बन जाता है। मान लो मैं इस पेज में छेद करता हूँ ऐसे, तो दूसरी तरफ आप देखता, देख पा रहे हो कि ये यहाँ पे छेद बन गया है। और जब हम इसके ऊपर उंगली फेरते हैं तो हमें पता चलता है कि यहाँ पे छेद किया हुआ है, उंगली से महसूस होता है बिल्कुल छेद किया हुआ। तो इसी प्रकार इसमें छह बिंदु होते हैं, उनमें से कितने में छेद किया होता है उसी के द्वारा जो बच्चे होते हैं जिनको दिखाई नहीं देता या वयस्क होते हैं, कोई भी व्यक्ति जिसको दिखाई नहीं देता, इन छेद की सहायता से वो पढ़ता है। जैसे इसमें कितने छेद किए हुए बच्चों, इसमें है एक दो तीन चार पाँच, पाँच छेद किए हुए हैं। तो पाँच छेद का मतलब क्या होता है, ए। और कौन से ऐसे ये पांच है इनमें, इसका मतलब क्या हुआ, ए। अब इसमें कितने छेद किए हुए हैं, एक दो तीन चार, इसमें कितने छेद है, एक दो तीन चार, तो इसका मतलब क्या हुआ, बी। इसमें नीचे के चार है, इसमें देखिए तीन और एक ऐसे एल टाइप है, उल्टा एल बना हुआ है, तो ये बी है। इसमें नीचे के चार है, हमें ये भी ध्यान रखना है कि कौन से जो बिंदु है उनमें छेद किया हुआ है। अब नीचे के चार है तो चार ये छेद किए तो इसका मतलब होता है सी। अब इधर के एक दो तीन, नीचे के तीन है, जो छोटा एल बना हुआ है, बिल्कुल छोटा सा एल है, वो क्या हुआ, डी। इसी प्रकार एक ऊपर, दो इस लाइन में और एक इधर, ऐसे बना के ये छेद किए हुए, तो ये हुआ ई। तो इस प्रकार अलग अलग जो छः छः बिंदु है उनमें से अलग अलग छेद निकालते हैं और उनको पहचान के तौर पे रखते हैं कि जिसमें पाँच छेद है वो ए है, जिसमें चार है वो बी है, जिसमें दूसरे चार है वो सी है, जिसमें तीन है वो डी, दूसरी तरह के तीन है उसमें कुछ और है, इस प्रकार। तो चलो इसके बारे में जानते हैं। ब्रेल लिपि के छह बिंदुओं को उनके सामने लिखे अक्षरों या अंकों द्वारा जाना जाता है। देखिए इसके सामने ए लिखा हुआ है तो ये ए है, ये बी तो बी, सी तो सी, इस तरह इनके सामने जो ये अक्षर लिखे हैं इनके द्वारा इनको पहचाना जाता है। इस लिपि में इन्हीं छह बिंदुओं से वर्णों की आकृतियों का निर्माण किया जाता है। तो ये छह बिंदु है, इसी से वर्णों की आकृति, वर्णों की आकृति जैसे ए है तो जैसे मैंने बताया कि इसमें पांच बिंदु में हम छेद करेंगे तो वो ए बन जाएगा। स्केल पर कुछ चौरस खिड़कियां बनी होती है। ये देखिए ये स्केल है, इसके ऊपर चौरस खिड़कियां बनी होती है। इन खिड़कियों में लाइन से कटावदार छः छः बिंदु होते हैं। तो ये खिड़कियां हैं, इसमें लाइन्स में कटावदार छः छः बिंदु होते हैं। एक नुकीली कलम जिसको स्टाइलस बोलते हैं, क्या बोलते हैं? स्टाइलस, से स्केल की खिड़कियों में बने कटावदार बिंदुओं से कागज पर छेद करके लिखा जाता है। तो ये जो है, ये बीच में जो हमें लाइन दिखाई दे रही है, इसके अंदर से हम इसमें कागज़ डाल देंगे नीचे। ये दो भाग है, एक ऊपर है और एक ये नीचे, इन दोनों के बीच में जगह है, यहाँ पे हम कागज़ डाल देंगे। और ये स्टाइलस है यानी कि कलम है, और इससे हम छेद करते हैं, ऐसे इससे छेद करते हैं। कागज़ के उल्टी तरफ उभरे हुए छेदों को शब्दों के रूप में छूकर पढ़ा जाता है। तो जैसे अभी मैंने बताया था कि हमने यहाँ पे छेद किया और इसके दूसरी तरफ ये आपको दिखाई दे रहा है कि निशान बन चुका है, ये इधर निशान बन चुका है। और जब इसको हम उंगली से छूते हैं तो हमें पता चलता है। अगर यहीं पे मैं दो छेद कर देता हूँ, एक पहले छेद है, एक और मैंने छेद किया, तो यहाँ जब हम करेंगे तो हमें दो उभरे हुए बिंदु महसूस होंगे। तो इसी प्रकार जितने बिंदु हमने छेद किए होते हैं उतने हमारे उंगली से महसूस किए जाते हैं। और उसी के आधार पे हम देखते हैं कि ये ए है, ये बी, ये डी, ये एफ, ये एल, ये एम, ठीक है ना। तो परंतु बिंदु हर बार सेम नहीं होते, आगे पीछे ऊपर नीचे दाएं बाएं कम ज़्यादा ऐसे बिंदु छेद किए जाते हैं।
अब आगे है, पता करो। क्या पता करना है हमें? अपने आसपास किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में पता लगाओ जिसने विशेष आवश्यकताओं के बावजूद कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि प्राप्त की हो। जैसे हमने पीछे पढ़ा था, किसके बारे में पढ़ा था? ईरा। ईरा के बारे में पढ़ा था, जो कि एक रीढ़ की जो समस्या थी उसके बावजूद भी उसने सिविल सर्विस में पहला स्थान प्राप्त किया। इसी प्रकार हमें पता करना है कि आपके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर शारीरिक कमी हो और फिर भी उसने महत्वपूर्ण उपलब्धि प्राप्त की हो। तो आप देखना कि आपके आसपास कौन है ऐसा जिसके अंदर शारीरिक कमी है परंतु फिर भी उसने कोई अच्छी उपलब्धि प्राप्त की है खेलों में, पढ़ाई में, सर्विस में या किसी और क्षेत्र में। उससे जाके बात करना कि आपने किस प्रकार ये उपलब्धि प्राप्त की, और जब वो बताए तो बड़े ध्यान से सुनना, आपके अंदर भी एक नया जोश, नई ऊर्जा का संचार होगा। सोचो और लिखो। हमें नीचे दिया हुआ है, जो लोग ठीक से चल नहीं सकते, कि जो लोग ठीक से चल नहीं सकते उनके लिए स्कूलों में किस तरह की सुविधाएँ उपलब्ध होनी चाहिए। तो जो व्यक्ति चल नहीं सकते उनके लिए स्कूलों में क्या होनी चाहिए? उनके लिए क्या होनी चाहिए बच्चों? व्हील चेयर, जिसके अंदर पहिए होते हैं, पहियों वाली कुर्सी होनी चाहिए ताकि उसको चलाकर वो आराम से कक्षा में जा सके, बाहर जा सके, छुट्टी के टाइम घर जा सके, तो उन्हें स्कूल में व्हील चेयर होनी चाहिए। दूसरा, जो हमारे बरामदे होते हैं और बाहर मैदान में आने जाने की बरामदे से जगह होती है, वहाँ पे स्लोप बना होना चाहिए ताकि उसको ऊपर चढ़ने और नीचे उतरने में कोई परेशानी ना हो, और कक्षा के अंदर भी उसको बैठने के लिए उचित जगह मिलनी चाहिए। क्या तुम्हारे स्कूल में वे सभी सुविधाएँ हैं जो इस तरह के व्यक्ति के लिए ज़रूरी होती है? जो ठीक नहीं, ठीक से चल नहीं पाते उनके लिए जो जो चीज़ें की ज़रूरत होती है, क्या वो तुम्हारे स्कूल में सभी सुविधाएँ हैं? तो हाँ, अब हर स्कूल के अंदर स्लोप बना हुआ है। अगर मान लो वहाँ पे चलने वाले बच्चे जो ठीक से चल नहीं पाते वे बच्चे हैं तो उनके लिए व्हील चेयर की भी सुविधाएँ उपलब्ध होती है। यदि नहीं तो इसके लिए किस प्रकार के प्रयास करने चाहिए? अगर मान लो उन बच्चों के लिए व्हील चेयर नहीं है या स्लोप नहीं बना हुआ है तो हम किस प्रकार उनकी सहायता कर सकते हैं? हम सरकार से मांग कर सकते हैं, गांव के जो मुखिया होते हैं उनसे मांग कर सकते हैं, या कुछ गणमान्य व्यक्ति जो कुछ दान कर सकते हैं उनकी सहायता कर सकते हैं, उनसे सहायता ले सकते हैं कि हमें बच्चों के लिए स्लोप बनाना है और बच्चों के लिए व्हील चेयर लेकर आनी है।
क्या तुम्हें लगता है कि स्कूल में विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चों को यदि उनकी आवश्यकताओं के अनुरूप सभी सुविधाएँ मिले तो वे स्कूल आने में अधिक उत्साह दिखाएँगे? क्या आपको लगता है कि जिन बच्चों के अंदर कोई शारीरिक कमी होती है, उन शारीरिक कमी के बावजूद जो उन्हें सुविधाएँ मिलनी चाहिए, अगर वो सुविधाएँ स्कूल में हो तो वो स्कूल में अधिक उत्साह के साथ आएँगे? तो हाँ बिल्कुल। अब जिस बच्चे को जिस बच्चे से चला नहीं जाता, अगर उसको व्हील चेयर दे दी जाए तो वो ज़रूर स्कूल में आएगा। जिस बच्चे को दिखाई नहीं देता, अगर उसको जो छड़ होती है वो दी जाए और साथ में ब्रेल लिपि से पढ़ना उपलब्ध करवाया जाए तो वो बड़ी खुशी खुशी से स्कूल में आएगा, है ना। और जिस बच्चे को सुनाई नहीं देता उसके लिए अगर सुनने वाली मशीन उपलब्ध करवा दी जाए तो वो भी स्कूल में खुशी खुशी आएगा। तो आज बस इतना ही। ये जो हमें चार प्रश्न दिए, इन दो, इनको दोबारा पढ़ना और इनके उत्तर है वो अपनी कॉपी पर लिखना और उसकी फ़ोटो अपने टीचर के साथ ज़रूर शेयर करना। तो आज बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।